नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ज्ञानी उल्लू पर। आइए आज कुछ नया जानते हैं। शास्त्रों में चार युग बताए गए हैं, जो कि सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग हैं। इन युगों का जिक्र करते हुए लिखा गया है कि कलयुग में भगवान विष्णु कल्कि अवतार में जन्म लेंगे और ये उनका आखिरी अवतार होगा, जो कि कलयुग के अंतिम चरम में आएगा। पुराणों में कलयुग और कल्कि अवतार के बारे में लिखा गया है कि कल्कि अवतार चौसठ प्रकार की कलाओं में निपुण होंगे और ये सफेद घोड़े पर सवार होकर संसार से पापियों का विनाश करेंगे। कल्कि अवतार का जिक्र श्रीमद् भागवत महापुराण में भी किया गया है और एक श्लोक के जरिए ये बताया गया है कि आखिर एक किस जगह पर और किसके यहाँ जन्म लेने वाले हैं। संभल ग्राम मुख्यस्य ब्राह्मणस्य महात्मनः भवने विष्णु यशः कल्कि प्रादुर्भविष्यति। इस श्लोक में कहा गया है कि संभल ग्राम में विष्णु यश नाम के एक ब्राह्मण होंगे। उनका दिल काफी बड़ा होगा और वो भगवत भक्तिपूर्ण होगा। उन्हीं के घर कल्कि अवतार का जन्म होगा। वहीं कल्कि पुराण में यह भी लिखा गया है कि इनका जन्म संभल नामक ग्राम में विष्णु यश नाम के एक ब्राह्मण के यहाँ होगा, जिनकी पत्नी का नाम सुमति होगा। इन दोनों को जो पुत्र होगा वह कल्कि होगा। कल्कि अल्पायु में ही वेदादि शास्त्रों का पाठ करके महापंडित बनेंगे। इसके बाद वो महादेव की उपासना करके अस्त्र विद्या प्राप्त करेंगे और धर्म की पुनः स्थापना करेंगे। कल्कि पुराण में इनके विवाह का भी उल्लेख किया गया है और लिखा गया है कि इनका विवाह बृहद्रथ की पुत्री पद्मा देवी के साथ होगा। आपको बता दें कि संभल ग्राम मुरादाबाद जिले का एक गांव है। भगवान विष्णु का कल्कि अवतार देखने में कैसा होगा, इसका जिक्र अग्नि पुराण के सोलहवें अध्याय में मिलता है और इस पुराण में कहा गया है कि इनके पास तीर कमान होगा और एक घोड़े पर सवार होंगे, जबकि कल्कि पुराण के अनुसार इनके हाथ में चमचमाती हुई तलवार होगी और ये सफेद घोड़े पर सवार होंगे। बौद्ध, जैन और मलेच्छों को पराजित कर सनातन राज्य की दोबारा स्थापना करेंगे। वायु पुराण के अंठानवे अध्याय में लिखा गया है कि कलयुग जब अपने चरम पर होगा तब कल्कि अवतार इस धरती पर जन्म लेंगे। वहीं वैष्णव ब्रह्मांड विज्ञान में लिखा गया है कि कल्कि अवतार हिंदू भगवान विष्णु के दसवें अवतार होंगे और ये दुष्टों का संहार करेंगे। इनका संहार करने के बाद सनातन धर्म फिर से स्थापित होगा। कलयुग के बारे में शास्त्रों में लिखा गया है कि कलयुग में इंसानियत का पतन होने लग जाएगा।
धरती पर अधर्म बढ़ जाएगा, लोग पापी हो जाएंगे, हर जगह केवल अंधकार ही अंधकार होगा और मासूम लोगों पर काफी अत्याचार होगा। धरती पर बढ़ते इस अधर्म को रोकने के लिए भगवान विष्णु जन्म लेंगे और अधर्म को खत्म कर देंगे। ऐसा माना जाता है कि इस समय धरती पर कलयुग ही चल रहा है और जैसे ही ये अपने अंतिम चरण पर पहुंच जाएगा तब भगवान विष्णु के इस अवतार का जन्म इस धरती पर होगा।